हलो प्रेंज कैसे हैं आप आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही यूसफुल चीज जिसके जरुरत तो हर घर में हैं लेकिन काफी लोगों को पता नहीं होता है इसी के बारे में तो मैं आपको दिखाऊंगी एक ऐसी चीज जो की आपके बहुत काम आने वाली है यह है वैक्यूम स्टोरेज बैग मैंने यह फ्लिपकाट से ओडर किया है यह एक पंप है और इसके साथ में आते हैं यह चार एकाइट बैग जाते हैं यह बेसिकली स्पेस सेवर है अगर आपको कोई भी चीज अपने ड्रेस या पर रोवल रखना है क्लोज हैं ब्लांकेट कि रखना चाहें यह ट्रैवल में आपने ट्रॉले बैग में ले जाना चाहें तो आप ईसली ले जा सकते हैं यह एक वैक्यूम टाइट सील हसी वाटररप्रूफ मैं जन इसके साथ में आते हैं तू स्मॉल औं तू मीडियम साइज के बैग यह 50 तू 60 cm के हैं और यह 60 तू 80 cm के दो बैग है तू को चार बैग आते हैं इसके साथ में वह इसके बीपी अ फ्री मटीयल है इसमें दो यूज हुआ है ब्यूतिफुली ऑगनाइस कर सकते आपना क्लॉज एक साथ, तो देखी यह कुछ इस तरीके से है जैसे अगर आप डैकली इस भोड दखते हैं कि यह इस तरीके से रखा जाता है, और अगर आप इस Geral कर लेते हैं, तो इस तरीके जो प्रोडक्स हैं उनका मिलाके 539 मेंने पे किया है तो कर लेते हैं से ओपन में आपको एफ बैग दिखा लेती हुए काफी बड़ा साइज है कुछ बड़ा साइज नहीं है यह दिखिए फ्रेंज अगर मैं आपको 60-80 cm का अगर साइज दिखा हूं तो यह कुछ इस साइज क यह कुछ 4 मैंने टाइम्स अपने हैंड्स को यूज किया है और इस तरीके से अगर आप देखें तो यह वान टो एंड थ्री में थोड़ा सा कम यह देखिए फ्रेंट्स आपको इसको उपन करना है और इस पंप को यहां लगाना है और इसको ट्विस्ट करना है थोड़ा सा यह दरफ टैक हो जाएगा और इसको आप जड़ा खीचेंगे तो अंदर कोई भी समानों का वह सीड़ाइट हो जाएगा वैसे भी इसको निकाल देना है और इस तरीके से इसको बन कर देना है देखिए फ्रेंट्स मैं इसमें आपको यह रखके दिखाती हूं कि किस तरीके से वर्फ करता है कि देखिए मैं आपको इस बैक के अंदर यह यह रखके दिखाते हूं कि इस तरीके से वर्फ करता है आपको सिंप्ली ओपन करना है इसमें एक जिप पाउश दिया हुआ है यह देखिए डबल जिप है इसके अंदर काफ़े अच्छी क्वालिटी की जप दीव यह देखिए आपको जिप से इसको खोलना है आप कोई भी अपनी गाउन साड़ी कोई भी चीज इसके अंदर डालिए तो लिए इसको लगाई जो थोड़ा सा टूस्ट करना है आपको जाता है और यहां से आपको इस जिप को खीट दिना है ताकि एक इस पबार से लॉक हो थोड़ी सी महनेट लाएगी इसके अंदर के जितनी एक्स्टायर है वो सारी बहार आजाएगी तो देखिए यह ताइट होना शुरू होगा आपको खुद प्रुद पता लग जागा आपको कितना खीषना है अब यह खिश नहीं रहा है थोड़ा सा प्रेस करना पढ़ रहा ह मुझे खीषने के लिए तो इट मेंज के इसने इसको सील टाइट कर दिया अब आपको इसको निकालना है और इसका जो कैप है इसको लगा देना है यह देखिए एक दम मैं पॉलिफिन को पकड़के इसको खीज भी नहीं सकते हूं यह इतना टाइट हो गया है इसली आप कितना जादा इसमें वेट लिया हो था इसली आप इसे कहीं पर भी स्टोर कर सकते हैं इस तरीके से आप अपने बहुत सारे ब्लांकेट्स साड़ी का सकते हैं अपने ट्रॉली बैक के अंदर डाल के यह फिर अपने अन्मीरा में रखना चाहें तो उस तरीके से भी यूज कर सकते हैं आपको इसकी एर निकालनी हो तो बस आपको यहां से जिप से इसको खोलना है इसके अंदर हावा पास हो जाएगी और अपने आपकी नॉमल पहले की तरह हो जाएगा और अगर आप पर्चेस करना चाहें तो यह इस नाम से आता है तो स्मॉल और टू बिक मैंने यह लिंक डिस्क्रिप्शिन में डाल दूंगी मैं आप महां से पर्चेस कर सकते हैं और भी कंपनी के आते हैं आपको जो अच्छा लगे आप उस कंपन अच्छा लगे शब्सक्राइब कीजी थैंक यू